22 अक्टूबर 1964 को जन्मे Amit Anil Chandra Shah एक प्रमुख भारतीय राजनेता हैं, जो वर्तमान में 2019 से 31वें गृह मंत्री का प्रतिष्ठित पद संभाल रहे हैं। इसके अतिरिक्त वह 2021 से भारत के पहले सहकारिता मंत्री के रूप में कार्य करते हैं। Shah की राजनीतिक यह यात्रा भारतीय जनता पार्टी, भाजपा और समग्र रूप से भारतीय राजनीति में महत्वपूर्ण मील के पत्थर और योगदान द्वारा चिह्नित की गई है। भाजपा के साथ Shah का जुड़ाव उन्नीस सौ सत्तासी से है, जब वह अपने कॉलेज के वर्षों के दौरान Rashtriya Swayamsevak Sangh RSS की छात्र शाखा Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ABVP से जुड़ने के बाद सदस्य बने। उनकी प्रारंभिक राजनीतिक व्यस्तता ने एक उल्लेखनीय करियर के लिए मंच तैयार किया। भाजपा के भीतर एक प्रमुख रणनीतिकार Shah प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ अपने करीबी गठबंधन के लिए प्रसिद्ध हैं। यह साझेदारी भारत के राजनीतिक परिदृश्य को आकार देने में सहायक रही है। गुजरात विधानसभा के सदस्य के रूप में उनके कार्यकाल में Shah का प्रभाव स्पष्ट था। उन्होंने 2012 से 2017 तक नारणपुरा और उन्नीस सौ सत्तानवे से 2012 तक सरखेज का प्रतिनिधित्व किया। इस अवधि के दौरान उन्होंने गृह, कानून और न्याय, जेल राज्य मंत्री सहित कई विभाग संभाले। 2002 से 2012 तक मोदी मंत्रालय में सीमा सुरक्षा, नागरिक सुरक्षा, उत्पाद शुल्क, होमगार्ड, परिवहन निषेध, ग्राम रक्षक दल, पुलिस आवास, विधायी और संसदीय मामले। 2014 में Shah की राजनीतिक कौशल और संगठनात्मक कौशल की परीक्षा हुई जब उन्होंने लोकसभा चुनावों के दौरान भारत के सबसे बड़े और राजनीतिक रूप से सबसे महत्वपूर्ण राज्य उत्तर प्रदेश के लिए भाजपा के प्रभारी के रूप में कार्य किया। भाजपा ने अपने गठबंधन राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए के साथ मिलकर 80 में से 73 सीटें हासिल कर ऐतिहासिक जीत हासिल की। इस जीत ने Shah को राष्ट्रीय स्तर पर प्रसिद्धि दिला दी, जिससे जुलाई 2014 में उन्हें पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। Shah के नेतृत्व में भाजपा ने विभिन्न राज्यों के चुनावों में कई सफलताएं देखीं। शुरुआती वर्षों में पार्टी महाराष्ट्र, हरियाणा, जम्मू कश्मीर, झारखंड और असम में विधानसभा चुनावों में विजयी हुई। हालांकि 2015 में विशेष रूप से दिल्ली और बिहार में झटके लगे। चुनौतियों के बावजूद Shah के रणनीतिक दृष्टिकोण ने 2017 में उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गुजरात और मणिपुर जैसे महत्वपूर्ण राज्यों में पार्टी की जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
वर्ष 2018 ने एक अलग परिदृश्य प्रस्तुत किया, जिसमें भाजपा को छत्तीसगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में सत्ता खोनी पड़ी। हालांकि Shah का लचीलापन और राजनीतिक निपुणता 2019 के भारतीय आम चुनावों में सामने आई, जब भाजपा ने 303 सीटें जीतकर और बहुमत हासिल करते हुए भारी जीत हासिल की। इस जीत ने समर्थन जुटाने और पार्टी को राष्ट्रीय स्तर पर सफलता दिलाने की Shah की क्षमता को रेखांकित किया। राज्य और राष्ट्रीय राजनीति में अपनी भूमिका के अलावा Shah की भारतीय संसद में भी महत्वपूर्ण उपस्थिति है। वह 2019 के आम चुनाव में गांधीनगर से निचले सदन लोकसभा के लिए चुने गए। इससे पहले उन्होंने 2017 से 2019 तक गुजरात का प्रतिनिधित्व करते हुए उच्च सदन राज्यसभा के सदस्य के रूप में कार्य किया। इसके अलावा Shah का प्रभाव उनकी राजनीतिक भूमिकाओं से परे भी फैला हुआ है। उन्होंने 2014 में भाजपा के दसवें अध्यक्ष का पद संभाला और 2020 तक इस महत्वपूर्ण भूमिका को संभाला। इसके अतिरिक्त उन्होंने 2014 से राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया, जिससे भारतीय राजनीति में एक प्रमुख व्यक्ति के रूप में उनकी स्थिति और मजबूत हो गई। एक समर्पित युवा नेता से भारतीय राजनीति में एक दिग्गज नेता तक Amit Anil Chandra Shah की उल्लेखनीय यात्रा उनकी दूरदर्शिता, दृढ़ संकल्प और रणनीतिक कौशल का प्रमाण है। उनका नेतृत्व भाजपा के पथ को आकार दे रहा है और देश के राजनीतिक परिदृश्य पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाल रहा है।